गूट मर्निंग प्रेंज, मेटाफोर्ड सिस्टेम कुछी समय की आंदर सभी की सामने लाइब हो जाएगा फिलाल अभी अपग्रेड पर चल रहा है मेरा सामने देखने को मिल रहा है Metafords की जो official site में open करके beta हो लेकिन कुछ ही समय की अंदर live हो जाएगा इस पर ID लगाने के लिए आपकी पास MediCoin और Dye Stable कौन चाहिए Polygon Network की तो सबसे पहला कही सरी लोगों ने wallet पर coin ready कर लिया अगर ready कर लिया trust wallet की अंदर तो ये सबी के लिए एक message दे रहा हो देखिए जिस time system live होगा उस time trust wallet से ID नहीं लग सेकता है क्योंकि system live होने की बात हैंक रहता है उस time trust wallet पर काम नहीं होता है token pocket Metamarkes अच्चा काम करता है तो अगर आपके बाद trust wallet है और इस पर coin ready कर लिया तो उसी wallet को import कर सकते हो token pocket पर import करने के लिए setting पर जाए setting पर जाने के बाद उपर में wallet है इस पर click कीजिए जो wallet import करना चाहते हो इसकी सामने देखने को मिल रहा है 3 dot 3 dot इसकी उपर कर देना है click इसके बाद देखने को मिल रहा है show secret press इस पर कर देना है click इसके बाद 3 box मिलेगा तिनों को tick mark लगा के continue कर देना है जैसे continue करते हो आपकी सामने private की आ जाएगा तो इस private की को copy कर लेना है कपी कर के जाना है आपकी जो token pocket है इस पर जाने की बाद इस तरह देखने को मिलेगा मैं तो अल不好 नहीं कर लिया लिखिन आपको देखने को मिलेगा play store से डाउं लड़ करने की बाद token to get इस तरह देखने को मिलेगा है तो अल्रएड यसा नहीं यह अगर पहला से लिएघ काउंट से नया तो import wallet पर click करना नहीं पड़ेगा already have wallet पर click कर देना है उसके बाद require press import पर click कर देना है और उपर में आपकी जो private की है इसको डाल देना है उसके बाद निचे दू password डाल देना है password डालने की समय small capital 123 एकदार 8 इस तरह डालना है दुनों box पर सेम से password डाल देना है आई have read पर click करके import wallet पर click कर देना है आपकी trust wallet token pocket पर import हो जाएगा और trust wallet पर भी काम चलेगा token pocket पर भी काम चलेगा दुनों तरफ आपकी काम चलते रहेगा लिकिन token pocket से बहुत ही आसानी सी account लग जाएगा तो उसके बाद token pocket की जो depth से निचे देखने को मिला पर discover इस पर click करके उपर सार्च बार में लिंक पेस्ट करते हो तो site open हो जाएगा ठीके